नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिट्टू कुमार और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, पहले व दूसरे चरण में काउंसलिंग के बाद मिला था चयन पत्र। तीस प्रखंड व तिरपन पंचायत शिक्षक अभ्यर्थी शामिल, तिरासी शिक्षक अभ्यर्थियों का चयन रद्द, खलबली। जी हां, एक बड़ी खबर आ रही है शिक्षा विभाग की तरफ से। पैंतीस में से पंद्रह पंचायत नियोजन इकाई ने ही अंतिम मेधा सूची को जिले के पोर्टल पर किया अपलोड। यहां के शिक्षक अभ्यर्थियों पर गिरी गाज। शिक्षा विभाग का क्या कहना है वो पूरा ए टू जेड अपडेट आज को इस आज इस वीडियो में आपको हम देने वाले हैं। शिकायत मिलने के बाद की गई जांच में पाई गई थी गड़बड़ी। शिक्षा विभाग से की गई चयन रद्द करने की अनुशंसा। डीपीओ पैसा व पैरवी के बल पर गलत तरीके से गुरुजी बनने वालों के लिए यह सीख है। बिचौलियों को चिन्हित किया जा रहा है। विभाग को बदनाम करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। गलत तत्वों पर कड़ी कार्रवाई होगी। सही शिक्षक अभ्यर्थियों को हकमारी नहीं होगी। रवि रंजन, स्थापना डीपीओ अररिया की तरफ से यह स्टेटमेंट दिया गया है। अब चलिए वीडियो को विस्तार से देखते हैं। ये खबर अररिया जिले से छप के आ रही है और फुलेंद्र कुमार मलिक के द्वारा इस खबर को प्रकाशित किया गया है। जो लोग वीडियो को भी लाइक नहीं किए हैं वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए, अन्यथा भावनाओं में बह जाइएगा और लाइक करना भूल जाइएगा। यहाँ कहा जा रहा है कि कहा जा रहा है कि तीसरे चरण में होने वाली काउंसलिंग के पूर्व ही जिले के तिरासी शिक्षक अभ्यर्थियों का चयन रद्द कर दिया गया है। सोच लीजिए, एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट आ रही है। अब कौन से तिरासी शिक्षक हैं जिनका चयन रद्द कर दिया गया है, किन कारण से हुआ है, ये भी जान लेना बहुत जरूरी है। इन शिक्षक अभ्यर्थियों पर पहले व दूसरे चरण के काउंसलिंग में बड़े पैमाने पर गड़बड़ी बरतने का आरोप लगाया गया है। हर स्तर से शिकायत मिलने के बाद इसकी जांच की गई। जांच में शिकायत सही पाए जाने के बाद रद्द करने की अनुशंसा करते हुए इन अभ्यर्थियों की सूची विभाग को भेज दी गई है। विभाग से अनुमोदन के बाद इन सभी अभ्यर्थियों को अभ्यर्थित्व निरस्त कर दिया जाएगा। जिन तिरासी शिक्षक अभ्यर्थियों का चयन रद्द किया गया है उनमें तीस प्रखंड व तिरपन पंचायत के अभ्यर्थी शामिल हैं। यानी कि तीस प्रखंड शिक्षक अभ्यर्थी है और तिरपन पंचायत नियोजन इकाई के शिक्षक अभ्यर्थी हैं। इसकी पुष्टि करते हुए स्थापना डीपीओ रवि रंजन ने बताया कि जांच में गड़बड़ी मिलने के बाद इन सभी शिक्षक अभ्यर्थियों का चयन रद्द करने की विभाग से अनुशंसा की गई है। बड़े पैमाने पर अनियमितता बरतने के कारण ही यह कार्रवाई की गई है। बताया जाता है कि कार्रवाई की जद में आने वाले अभ्यर्थियों की संख्या और भी बढ़ सकती है। अभी फिलहाल तिरासी है, लेकिन शायद इससे ऊपर भी जा सकता है। अभी जांच इस पे चल रहा है, तो उन अभ्यर्थियों के लिए थोड़ा सा झटका लगने वाला है जिनका सिलेक्शन हो गया है। <coughs> रद्द होने की अनुशंसा से जिले में मचा है हड़कंप। क्यों नहीं, जब नियोजन रद्द होगा तो किसी का भी डर लगेगा कि शायद मेरा तो नहीं हो गया, मेरा तो नहीं हो गया, क्योंकि ऑलरेडी पहले से वो सिलेक्ट हो चुके हैं। तिरासी प्रखंड व पंचायत शिक्षक अभ्यर्थियों का एक साथ चयन रद्द करने की अनुशंसा से जिले में खलबली मची हुई है। चयन चयन रद्द होने के बाद शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ साथ बिचौलियों के साथ कई बड़े लोगों के भी पसीने छूट रहे हैं। क्यों ना, जो उनके साथ सेटिंग करने वाले हैं उनका भी तो पसीना छूटेगा ही, उनको भी डर लगेगा कि कहीं हम पकड़े ना जाएं। हो भी क्यों नहीं, उनकी मंशा जो पूरी होते नहीं दिख रही है। यहाँ बता दें कि जब से शिविर लगाकर काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू की गई थी, तब से बिचौलिए शिक्षक अभ्यर्थियों से मिलकर उन्हें गुरुजी बनाने के सजबाग दिखाने लगे थे। इन बिचौलियों ने पंचायत प्रतिनिधियों, सरकारी कर्मियों व पदाधिकारियों से अच्छी पैठ होने की बात कहकर अच्छी खासी केवल रकम ऐंठ ली, बल्कि सही अभ्यर्थियों को नज़रअंदाज कर गलत तरीके से इनका चयन कर लिया गया। बताया गया कि किसी ने कर्ज लेकर तो किसी ने पत्नी व अन्य परिजनों का जेवर बेचकर बिचौलियों को पैसा दिया था। कुछ अभ्यर्थी ऐसे थे जिसने अपनी जमीन को ही गिरवी रख दी। तीन से पाँच लाख प्रति कैंडिडेट डील होने की चर्चा सरेआम होती रही। चयन सूची में नाम देखकर खुश था, लेकिन रद्द होने की खबर से वे मानसिक रूप से परेशान भी हो गए हैं, क्योंकि उनसे चार पाँच का चार पाँच लाख रुपया ऐठा गया है। अभी यहाँ पे देख सकते हैं कि कौन कौन शिक्षक अभ्यर्थी हैं, किन पे गाज गिरा है। काउंसलिंग के बाद चयनित जिले के जिन शिक्षक अभ्यर्थियों पर कार्रवाई की गाज गिरी, उनमें तीस प्रखंड व तिरपन पंचायत अभ्यर्थी शामिल हैं। प्रखंड शिक्षक अभ्यर्थियों के फारबिसगंज के एक, रानीगंज के नौ, नरपतगंज के आठ, भरगामा का छः, जोकीहाट के चार व कुरसारा कांटा के दो शामिल हैं। वहीं पंचायत शिक्षक अभ्यर्थियों में जिनका चयन रद्द किया गया है, उनमें कुर्सकांटा के रहट मीना पंचायत के एक, रानीगंज प्रखंड के बरबन्ना के दो, हसनपुर के तीन, पहुंसरा के सात, छतियौना के एक, मछुआ पूरब के एक व बेलसारा के दो अभ्यर्थी शामिल हैं। रानीगंज प्रखंड में 16 पंचायत शिक्षक का चयन रद्द करने की अनुशंसा की गई है। वहीं भरगामा के रद्द 14 पंचायत शिक्षक अभ्यर्थी जयनगर, सिमरबनी व खजूरी के तीन तीन, खूठा, बैजनाथपुर व रघुनाथपुर दक्षिण के दो दो व धनेश्वरी के एक शामिल हैं।
फारबिसगंज के 16 में मटियारी पंचायत के छः, पिपरा के चार, शिवरा पुरवारी के एक, कुशमाहा के पाँच अभ्यर्थी का चयन रद्द किया गया है। इसकी तरह सिकटी प्रखंड के खोड़ागाछी व डेडुआ के एक एक, नरपतगंज प्रखंड के पलासी व फरही के एक एक, जोकीहाट प्रखंड के केसरा व महलगांव पंचायत के एक एक अभ्यर्थी पर कार्रवाई की अनुशंसा की गई है। अब इस खबर को देख लेते हैं। पैंतीस में से पंद्रह पंचायत नियोजन इकाई ने ही अंतिम मेधा सूची को जिले के पोर्टल पर किया अपलोड। पंचायत नियोजन इकाई की मनमानी के आगे शिक्षा विभाग के अधिकारी भी अब बेबस नजर आ रहे हैं। दरअसल इन नियोजन इकाइयों पर प्रशासनिक कार्रवाई नहीं होने के कारण ही इनका मनोबल ऊंचा है और जो मन हो रहा है वो कर रहे हैं। स्थिति का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि बार बार निर्देश के बाद भी 35 में से शनिवार को शाम तक केवल 15 ने ही अंतिम मेधा सूची को जिले के पोर्टल पर अपलोड किया है। भरगामा व जोकीहाट ने तो एक भी पंचायत की अंतिम मेधा सूची पोर्टल पर अपलोड नहीं किया है, जबकि 8 जनवरी तक पोर्टल पर व 10 जनवरी तक डीओ कार्यालय में अनुमोदन के लिए सूची जमा करनी थी। यहाँ बता दें कि पूरे बिहार में काउंसलिंग की प्रक्रिया 17 जनवरी से शुरू हो रही है। गनीमत यह है कि अररिया में यह काउंसलिंग 28 जनवरी को है। इधर जिले के कई अभ्यर्थियों ने पहले व दूसरे चरण की तरह इसमें भी परेशानी व गड़बड़ी की आशंका जताई है। स्थापना डीपीओ रवि रंजन ने माना कि अंतिम मेधा सूची को अपलोड करने में पंचायत नियोजन इकाई लापरवाही बरत रही है। इन नियोजन इकाइयों का हुआ है मेधा सूची अपलोड। शनिवार की शाम तक जिन पंचायत नियोजन इकाइयों ने अंतिम मेधा सूची को जिले के पोर्टल पर अपलोड किया है, उनमें रानीगंज प्रखंड के घघरी, फरकिया, वेलसरा, नरपतगंज प्रखंड के फतेहपुर, बढ़ारा, फलासी, फारबिसगंज प्रखंड के कुशमाहा व पिपरा, पलासी प्रखंड के डेटी उत्तर, पिपरा बिजवारा, मियापुर व धर्मगंज, सिकटी प्रखंड के वेकेंद्री या ठेंगापुर एवं अरिया सदर प्रखंड के पोखरिया पंचायत शामिल हैं। इन पंचायतों का नहीं हुआ है अपलोड। रानीगंज का पहुंचरा, अररिया प्रखंड का रामपुर, मोहनपुर पूरब व पैकटोला, जोकीहाट प्रखंड के सिमरिया, भूना, मजगामा, भगवानपुर, पिछियारी, पिपरा, चौकता, चैनपुर, मसूरिया व मटियारी, फारबिसगंज के पूर्वी झूरा, फलासी प्रखंड के कुजरी, सिकटी, मुरारीपुर व पररिया एवं भरगामा के जयनगर, नागपुर, रघुनाथपुर दक्षिण, खूटा, बैजनाथपुर, खजुरी व सिमरबनी है। तो ये पूरा अपडेट हमने अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको दिया दोस्तों। और भी किसी जिले का अपडेट आएगा तो वो अपडेट भी हम आपको जरूर देंगे। तो फिलहाल ये वीडियो आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं और ऐसे ही वीडियो न्यूज़ पाने के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।